नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Gurooji चैनल पर। मेरा नाम है आनंद मिश्रा। आ, सबसे पहले आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद जो आपने इस सीरीज को इतना पसंद किया। आ, मैं आप लोगों के कमेंट्स देखता हूं और मोस्ट प्रोबेबली जो भी आपके डाउट्स होंगे उनको भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे। मैं और दांगी सर दोनों मिलकर यह एक ऐसी चैनल खड़ी करना चाहते हैं जहां पर जो भी आप लोगों के डाउट्स किसी भी एग्जाम से रिलेटेड होते हैं वो पूरे यहां पर हों। आज जो हम बात करेंगे, बात करेंगे भोपाल संभाग के बारे में। भोपाल संभाग जिसमें आपके पांच जिले आते हैं भोपाल को मिला के, जिसमें भोपाल, रायसेन, विदिशा, राजगढ़ और सीहोर जिले यहां पर आते हैं। ठीक है, यदि मैं बात करूं कि भोपाल जिले की सीमा कहां कहां से लगती है, तो भोपाल जिले की सीमा गुना, विदिशा, रायसेन, सीहोर और राजगढ़ जिले से लगती है। आपको पता ही है कि भोपाल मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी है। यहां पर अगर मैं तहसीलों की बात करूं तो तहसील में बेरसिया और हुजूर दो यहां की प्रमुख तहसीलें हैं, यानी भोपाल में सिर्फ दो तहसीलें हैं। यदि मैं विधानसभा क्षेत्र की बात करूं तो यहां पर बेरसिया, भोपाल उत्तर, नरेला, भोपाल दक्षिण पश्चिम और भोपाल मध्य, ये सभी विधानसभा क्षेत्र यहां अंतर, भोपाल के अंतर्गत आते हैं। यदि मैं लोकसभा क्षेत्र की बात करूं तो लोकसभा क्षेत्र यहां पर एक ही आता है जो भोपाल है। विधानसभा और लोकसभा क्षेत्र को आप एक नजर डाल के अपने दिमाग में रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। यदि ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बात की जाए तो पनवार, परमार वंश शासक राजा भोज के द्वारा भोजपाल नामक एक स्थान बसाया गया था जो वर्तमान का भोपाल है। इसे राजा भोज ने लगभग एक अप्रोक्सीमेट डेट दी जाती है 1000 ईस्वी से लेकर 1055 ईस्वी के मध्य में स्थापित किया था। इसके बाद भोपाल की पुनर्स्थापना की गई, यानी इसे दोबारा बसाया गया, और दोस्त मोहम्मद ने सन 1708 से 1740 ईस्वी के बीच में भोपाल की पुनर्स्थापना की। भोपाल पहाड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए देखा जाए तो भोपाल में Shyamala hills, Arera hills, Katara hills, Danish hills, One Tree Hill आदि सबको मिला के कुल सात पहाड़ियों से घिरा हुआ स्थान है भोपाल। ठीक है, 1956 में मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के समय भोपाल एक्चुअली जिला नहीं था, भोपाल सीहोर जिले की एक तहसील हुआ करती था। यानी भोपाल भले ही मध्य प्रदेश की राजधानी बना दिया गया था 1956 में, लेकिन उस वक्त भी यह जिला नहीं था, यह सीहोर जिले की एक छोटी सी तहसील हुआ करती थी और 1972 में इसे जिला बनाया गया था। यह फैक्ट आपको याद रखना है कि भोपाल को जिला कब बनाया गया था। भोपाल को 1972 में जिला बनाया गया था।
भोपाल को झीलों और पहाड़ियों का शहर कहा जाता है, इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे बड़ी झील भी है जहाँ बहुत सारे लोग जाते हैं, शाम को मिलते हैं। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला भी भोपाल है और यहाँ का जनसंख्या घनत्व इस जिले का 855 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। जनसंख्या घनत्व से मेरा मतलब है कि एक किलोमीटर क्षेत्र के अंतर्गत प्रति हजार व्यक्ति जितने रहते हैं उनको जनसंख्या घनत्व बोलते हैं। भोपाल के समीप ही इस्लाम नगर नामक एक स्थान है जिसकी स्थापना अफगान शासक दोस्त मोहम्मद ने की थी। भारत में सबसे बड़ी मस्जिद जिसका निर्माण शाहजहां बेगम ने करवाया था, याद रखिएगा शाहजहां बेगम ने करवाया था, उसका नाम है ताजुल मस्जिद और यह भोपाल में ही अवस्थित है। बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात है कि देश की सबसे बड़ी मस्जिद और सबसे छोटी मस्जिद जिसे हम ढाई सीढ़ी की मस्जिद के नाम से जानते हैं, वह भी भोपाल में ही अवस्थित है। यानी ताजुल मस्जिद सबसे बड़ी मस्जिद में से एक और ढाई सीढ़ी की मस्जिद सबसे छोटी मस्जिद में से एक, यह भोपाल में ही अवस्थित है। भोपाल में सर्वाधिक विश्वविद्यालय हैं, यानी भोपाल सर्वाधिक विश्वविद्यालयों वाला जिला है, जिनमें यदि मैं प्रमुख विश्वविद्यालय की बात करूँ तो यहाँ पर बरकत बरकत उल्ला विश्वविद्यालय, माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता विश्वविद्यालय, राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, जिसको हम कॉमन तौर पर आरजीपीवी के नाम से जानते हैं, और हमारे बहुत सारे दोस्त जो इंजीनियर हैं वो इससे बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ होंगे क्योंकि उन्होंने इंजीनियरिंग की है आरजीपीवी के अंतर्गत और मस्ती भी बहुत मारी है, राइट। इसके बाद आपका राजा भोज खुला विश्वविद्यालय, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय। अब जो भोज खुला विश्वविद्यालय है उसको हम कॉमनली भोज ओपन यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं और राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय को हम नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं। यहां पर अटल बिहारी हिंदी विश्वविद्यालय है। इसके अलावा Maulana Azad national institute of technology, जिसे हम कॉमनली मैनिट के नाम से जानते हैं, और सरोजिनी नायडू महाविद्यालय, इन दोनों को भी विश्वविद्यालयों के समकक्ष मान्यता प्राप्त की गई है। भले इनके आगे यूनिवर्सिटी ना लगता हो, लेकिन इनको विश्वविद्यालयों के समकक्ष मान्यता प्रदान की गई है। यदि हम कुछ और शैक्षिक और या प्रशिक्षण संस्थान की बात करें तो वह वो इस प्रकार होंगे। देखिए यहाँ पर बहुत सारे केंद्र हैं जिनका हमें ध्यान रखना है, मैक्सिमम भोपाल में है। इसमें सबसे पहले आता है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान। यह देश और एशिया में प्रथम वन प्रबंध संस्थान है। इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। यानी देश और एशिया का प्रथम वन प्रबंध संस्थान भोपाल में है, जिसकी स्थापना 1974 में की गई थी। इसके अलावा क्षेत्रीय अनुसंधान प्रयोगशाला, भारतीय होटल मैनेजमेंट या होटल प्रबंधन संस्थान जिसको इंडियन होटल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट कहा जाता है, नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी जहाँ पर MPPSC सिलेक्शन के बाद आपका फाउंडेशन कोर्स होता है, कृषि एवं प्रशिक्षण प्रयोगशाला जो नबीबाग भोपाल में है, उन्नत सांड प्रजनन केंद्र यह भदभदा भोपाल में अवस्थित है।
यदि हम यहाँ के कुछ प्रमुख संग्रहालयों की बात करें, क्योंकि भोपाल में संग्रहालय भी बहुत सारे हैं, इसमें पहला आता है आपका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय, जिसकी स्थापना 1985 में की गई थी। याद रखिएगा, आपसे स्थापना का साल पूछा जा सकता है। इसके अलावा प्राकृतिक विज्ञान संग्रहालय, बिड़ला संग्रहालय, माधवराव सप्रे पत्रकारिता संग्रहालय, राज्य संग्रहालय जिसको हम स्टेट म्यूजियम के नाम से जानते हैं, दूर संचार संग्रहालय, और साथ में यहाँ पर एक जनजाति संग्रहालय भी अभी निर्माणाधीन है, यानी अब ये बन रहा है, अभी बना नहीं है। दो और चीजें यहाँ की बहुत प्रसिद्ध हैं, जिनमें आपका वन विहार राष्ट्रीय उद्यान आता है, साथ में सर्प उद्यान भी अवस्थित है, जिसे हम रेप्टाइल पार्क के नाम से भी जानते हैं। वैसे तो पर्यटन में भोपाल बहुत ज्यादा है यहाँ पे स्थान, लेकिन कुछ प्रमुख पर्यटनों की बात की जाए जो कॉमनली नोन है, इनमें नवाब हसन सिद्दीकी का मकबरा, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, गौहर महल एवं यहाँ पर ताजमहल की प्रतिलिपि है, ताजुल मस्जिद, शौकत महल, आकार गुड़ियाघर, इस्लाम नगर का किला, कमला पार्क, मनुआ बुआ की टोकरी जो एक प्रकार से जैन तीर्थ स्थल है, समसगढ़ में जैन प्रतिमाएँ, मछली घर, बड़ी झील और न्यू रोड, बाकी आपको पता ही है जहाँ आप जाते रहते हैं, बहुत सारे इसके प्रमुख पर्यटन स्थल हैं। यदि हम प्रमुख उद्योगों की बात करें तो यहाँ पे बीएचईएल, जिसको हम भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के नाम से जानते हैं, यह भोपाल में पिपलानी क्षेत्र में अवस्थित है। इसके अलावा यहाँ मैदा मिल है, रेलवे कोच फैक्ट्री जो कि निशातपुरा में है, और अन्य काफी उद्योग भी भोपाल में पल बढ़ रहे हैं। लेकिन यही जो प्रश्न है, यही जो कुछ हैं जो आपके प्रश्न आपसे पूछे जा रहे हैं वर्तमान में, ठीक है। इस, इसके अलावा हम बहुत सारे तथ्य हैं जिनके बारे में हमें चर्चा करनी पड़ेगी, जिनमें से क्रमशः मैं आपको तथ्य बताता हूँ। इसरो उपग्रह नियंत्रण केंद्र भोपाल में है। राष्ट्रीय न्याय अकादमी जिसकी स्थापना 2002 में की गई थी वह भी भोपाल में है। भोपाल में ही केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण केंद्र का प्रस्तावित किया गया है, अभी है नहीं है, प्रस्तावित है यहाँ पर। इसके अलावा पंडित कुंजीलाल दुबे राष्ट्रीय विधि एवं विधायी प्रशिक्षण संस्थान, प्रौद्योगिकी अध्यापक प्रशिक्षण संस्थान, संजीवनी संस्थान का मुख्यालय, हस्तशिल्प निगम का मुख्यालय, भोज वेटलैंड एरिया जो कि रामसर वेटलैंड एरिया में शामिल है, जेल अनुसंधान शाला, क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र, पुलिस यातायात प्रशिक्षण केंद्र, द्वितीय आकाशवाणी केंद्र जिसकी स्थापना इकतीस मई सॉरी इकतीस अक्टूबर 1956 को की गई थी, पहला इंदौर में है, डेट आप मुझे कमेंट में बताएँगे। भारत का पहला आपदा प्रबंधन केंद्र, देश का पहला model blood bank, important fact है कि देश का पहला मॉडल ब्लड बैंक कहाँ पर है, तो यह आपका भोपाल में है।
उर्दू एवं संस्कृत अकादमियों का मुख्यालय है, यानी उर्दू अकादमी और संस्कृत अकादमी का मुख्यालय। वल्लभ भवन, जिसे हम राज्य सचिवालय के नाम से जानते हैं, यानी अगर पूछा जाए कि राज्य सचिवालय क्या है तो वह आपका वल्लभ भवन है। इसके अलावा राजमाता राजमाता विद्या विजया राजे सिंधिया मेडिकल कॉलेज, मैं फिर से रिपीट करूंगा, राजमाता विजया राजे सिंधिया मेडिकल कॉलेज यह भोपाल में है। सतपुड़ा विंध्याचल भवन जो कि राज्य निदेशालय है, ठीक है, राज्य निदेशालय कहां पर है? सतपुड़ा विंध्याचल भवन जो कि भोपाल में है। इसके बाद ऐशबाग स्टेडियम, 1860 में निर्मित मोती मस्जिद। इस मस्जिद की खासियत क्या है कि मोती मस्जिद जो आपकी है यह दिल्ली के जामा मस्जिद के समान है। जिस तरीके की आर्ट, जिस तरीके की कला कला आपकी दिल्ली के जामा मस्जिद में प्रयोग की गई है, वह आपकी भोपाल की मोती मस्जिद में भी सेम टू सेम यूज की गई है। इसके अलावा यहां पर पहला सेलरिच जैविक खाद्य संयंत्र भी है। क्या है? सेलरिच जैविक खाद्य संयंत्र। तो भोपाल में बहुत सारी चीजें हैं। लास्ट में हम बात करेंगे भोपाल गैस त्रासदी की। इसके बारे में डिटेल में आपको जब आपको मैं केस स्टडीज कराऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा। शॉर्ट में जान लीजिए कि 2-3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में गैस त्रासदी घटित हुई, जो मध्यरात्रि थी। इसमें अमेरिकन कंपनी, इस कंपनी का नाम याद रखिए, यूनियन कार्बाइड से मिथाइल आइसोसाइनेट नामक गैस का रिसाव हुआ था। यह रात्रि के समय हुआ था और बहुत ही दर्दनाक यह था कि रात में जो लोग सोए थे उनमें से कई लोग, कई हजारों लोग काल के गाल में समा गए थे। इतना दर्दनाक हादसा था जिसमें आप सोचिए कि आप रात्रि में सोए, सोने के लिए गए और कई लोग उसके बाद कभी नहीं जागे। ये बहुत ही बड़ा केस हुआ था और आज तक इसके जो लोग हैं, इससे प्रताड़ित लोग हैं, जिनमें से कुछ के ऊपर अभी भी उसका असर है और बहुत लंबा ये केस चला है। इसके बारे में डिटेल हम पढ़ेंगे केस हिस्ट्रीज में जब मैं आपको पढ़ाऊंगा सारी। यहां पे एक प्रश्न इंपॉर्टेंट बन जाता है कि इस गैस को निष्क्रिय करने के लिए किसके नेतृत्व में और कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो डॉक्टर बदराजन के नेतृत्व में ऑपरेशन फेथ, मैं फिर से रिपीट करूंगा, डॉक्टर बदराजन के नेतृत्व में ऑपरेशन फेथ भोपाल गैस त्रासदी में चलाया गया था, जिससे जो विषैले वहां के पदार्थ थे उन पदार्थों में कमी आए, उनका असर कम हो। तो इस तरीके से दोस्तों आज हमने भोपाल जिला पढ़ा। नेक्स्ट हम पूरे भोपाल के संभाग, जिले आपके पूरे कवर करेंगे। आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स में दें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी जो कोशिश है उसमें कहीं ना कहीं आप हमें बताएं कि और हम क्या आपके लिए कर सकते हैं। Okay, thank you so much guys, have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।